Hello everyone, welcome back to my channel meenus life. कैसे हैं आप सब बताइएगा। मैं बढ़िया हूँ। चार दिन से वीडियोस नहीं आ रही थी क्योंकि तबीयत ठीक नहीं था <laughs> और अभी तबीयत बिल्कुल ठीक है। अब वीडियोस आया करेंगी हमेशा, आप लोग देखिएगा। सॉरी मैंने इन्फॉर्म भी नहीं किया, मैं एक कम्युनिटी लगा सकती थी बट मैंने नहीं लगाया था। कोई नहीं, आ, अब आगे बात कर लेते हैं। तो कैसे हैं आप सब ज़रूर बताइएगा। चार दिनों में आप लोगों ने मुझे कितना मिस किया। <laughs> तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हाँ, सबसे पहले मैं ये बोलना चाहती हूँ कि जो लोग भी आकर ये कमेंट करते हैं ना कि तुम सितारा से जल रही हो या फिर तुम पहले सपोर्ट करती थी, तुम ऐसा तुमने ऐसा कर दिया, तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, तो मैं उससे कोई जल नहीं रही हूँ। और जब वो मुझे सही लगती थी तो मैंने सपोर्ट किया था, बट अब मुझे वो सही नहीं लगती है इसलिए मैं सपोर्ट नहीं करती हूँ उसे। ये एकदम सिंपल सी बात है जो मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था। और जो मुझे सही लग रहा है मैं वही कर रही हूँ, तो आप लोगों को मुझे अप्रिशिएट करना चाहिए, मुझे सपोर्ट करना चाहिए कि हाँ इसे, इस बंदी को जो सही लग रहा है इसने वो कदम उठाया। जब इसे वो सही लग रही थी तो मैंने सही, अब मैं मतलब जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, पॉइंट ऑफ व्यू है वो मैं रख रही हूँ ना, वो तो आप मतलब रख ही सकती हूँ मैं, मुझे रखने का पूरा हक भी है, हर किसी को है। और मैं आप लोगों को भी कुछ नहीं बोल रही इसलिए क्योंकि आप लोगों को वो सही लगती है तो ये आप लोगों को मतलब अच्छा दिल है कि आप लोगों को उसका झूठ दिख नहीं रहा है। लेकिन बस यही है कि मैं आप यही बोलना चाहूँगी कि मुझे वो सही अभी नहीं लगती है, जिस वजह से मैं उसे सपोर्ट नहीं कर रही हूँ। हाँ, मैं उसे कोई गालियाँ नहीं दे रही हूँ, बहुत ऐसा कुछ नहीं बोल रही हूँ कि मैं उसे बहुत ज़्यादा मतलब उस ना कैरेक्टर पर उंगली उठा रही हूँ, मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ ना। बट मुझे उसके वीडियो में जो गलत लगता है बस सिर्फ मैं उस पर ही बात करती हूँ, जो कि मेरा हक है रखना, जो मैं रख रही हूँ, और ये सही भी है। तो चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। तो आप लोगों से बस मुझे इतना ही कहना था। तो वीडियो आज की शुरू ये करते हैं कि हाँ, सितारा का वीडियो मैंने देखा, आ, कल देखा था मैंने कि उसने Mahum के लिए तीन चार कपड़े लेकर आए। तो thank God कि <laughs> सबके बोलने पर बहुत लोगों ने ये बात उठाई थी कि वो हमेशा एक ही कपड़े पहनती है, एक ही कपड़े पहनती है, उसके पास कपड़े नहीं हैं। और इसने लाकर भी तो एक ही कपड़ा दिया था ना, एक ही कपड़े लाकर इसने दिए थे, अजीब सा पीला रंग का और रंग बिरंगे छापे उसमें लगे हुए थे, कॉटन का, जो बहुत गंदा सा लगता था। और वो बेचारी एक ही कपड़े पहन कर जाया करती थी और कहीं भी जाती ही नहीं थी। तो इतना ज़्यादा जब ये ट्रोल हुई है तब इसने Mahum के लिए दूसरा नए कपड़े दो तीन लेकर आई है, ये ये दिखावा करने के लिए। तो ये दिखावा करने की क्या ज़रूरत है, अगर तुम पहले ही ऐसा कर देती तो आ, कभी भी तुम्हें ट्रोल ही नहीं किया जाता। आखिर है तो तुम्हारी भतीजी ही ना। हमारे यहाँ तो बोला बोला जाता है बुआ भतीजी एक जान होती हैं, इस तरह से बोला जाता है। बट तुमने बहुत ही गलत किया था उसके साथ। और मुझे एक्चुअली देखना था कि ये पंजाब जाएगी, ये सऊदीया जा रही है, तो ये Mahum को कहाँ मतलब रख के जाएगी, मुझे एक्चुअली देखना था ये। तो अब ये समझ में आ रहा है कि ये कपड़े लाकर इसने दिए हैं तो ये ज़रूर अब Mahum को पंजाब भेजेगी वापस जितने दिन ये सऊदीया रहेगी और बाद में लेकर आती है या नहीं आती है ये नहीं पता। लेकिन जिस तरह से मुझे पता चला है कि जो मैंने थंबनेल में लिखा है वो मैं आप लोगों को बता रही हूँ। जिस तरह से मुझे पता चला है या मेरे, मैंने और भी कई वीडियोस देखे हैं उस हिसाब से मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि इसके और इसके भाई के बीच में एक डील हुई है कि ये Mahum को लेकर आएगी, क्योंकि अब तक तो इसके पास तो तमन्ना थी तो इसे घर में काम में हेल्प हो जाया करती थी। ये है तो काम चोर, काम तो करना चाहती नहीं, रोज़ रोज़ बाहर का घूमना, खाना पीना, गंदगी, उफ, मतलब गंदे गंदे स्टॉल्स के खाती है और बच्चों को भी खिलाती है, जो कि अनहा मतलब अनहेल्दी है, बहुत अनहेल्दी है, जो कि सही नहीं है। और जबकि खुद की तबीयत इसकी ख़राब ही रहती है, बीपी बढ़ जाती है और एसिडिटी वगैरह हो जाती है, तो इसे इसे खुद भी नहीं खाना चाहिए। नॉर्मल फैमिलीज़ की तरह इसके घर में कभी खाना नहीं बनता है। मतलब ऐसे कितने सारे कम, जब भी मैंने ये मुद्दा उठाया इस बात पे मुझे बहुत कमेंट्स आए कि नॉर्मल फैमिलीज़ की तरह इसके यहाँ पे खाना नहीं बनता है, ये नहीं बनाती है, तो बाहर ही खाते हैं ये लोग रोड साइड का खाना, तो ये बहुत ही गलत है। और उसके बाद फिर अब जब इतना ट्रोल हुई है तो फिर ये Mahum के लिए करना शुरू इसने कर दिया है। तो हाँ, इसके और इसके भाई के बीच में ये डील हुई थी कि Mahum को ये लेकर आएगी और जितने भी साल Mahum की जितनी एज है उससे उसकी शादी की उम्र तक ये अपने पास उसे रखेगी और घर के काम वगैरह में Mahum उसकी हेल्प करेगी और जब Mahum की शादी होने वाली होगी तो ये उसकी शादी करवाएगी, उसकी शादी का खर्चा ये उठाएगी। ये इसने डील करके डील करके ये अपने भाई की यहाँ से लेकर आई थी। मैंने देखा था कि जब ये पंजाब गई थी तो Mahum के भाई, मतलब इसका भाई ही है ना, वो सगा भाई है, Mahum का पिता जो है इसका सगा भाई है। उसके बावजूद इसने Mahum के पिता को फ़ोन लेकर दिया था कि आप मेरे व्लॉग्स देखिएगा, आप मेरे व्लॉग्स देखिएगा, उसके लिए सेकंड हैंड फ़ोन लेकर दिया था। तुम्हें इतने पैसे हैं, तुम इतना कुछ करती हो, तो अपने भाई को तुमने, मतलब लोग सही कहते हैं कि लोग पैसों के पीछे लोग भागते हैं, तो वो लोग बेचारे पंजाब में रहते हैं, उनकी स्थिति हम सब ने देखी है, ये जाकर वीडियो में इसने तो दिखाया हुआ है पंजाब जाकर, तो वो बेचारे थोड़े कमज़ोर हैं वो लोग। तो इसने फ़ोन गिफ्ट किया, क्या सेकंड हैंड फ़ोन गिफ्ट किया इसने, उसके बाद फिर क्या फर्स्ट हैंड लेकर ये नहीं दे सकती थी, दे सकती थी, बट इसने नहीं दिया और उनकी बच्ची डील करके ले आई अपने घर के कामों के लिए। तो ये कितनी शर्म की बात है इसके लिए, बट इसे क्या फ़र्क पड़ता है <laughs> ये इसे, इसे क्या फ़र्क पड़ता है। शर्म, इसे शर्म हया होती तो अपनी ही भतीजी के लिए अपने भाई से ये सब डील ये करती ही नहीं। और अच्छा लगा कि सबके बोलने पर इतने लोगों ने जो बोला उस, तो वहाँ पे comment आप लोग मत कीजिए। और उसके बाद फिर अगर आप लोगों को कुछ करना है तो आप लोग Mahum के लिए comment करिए, Mahum के लिए आवाज़ उठाइए इस बच्ची के लिए कि Mahum के साथ भी अपने बच्चों जैसा ही बर्ताव करो और दोबारा इसे इस तरह से डील करके मत ले आना। अगर अब ये पंजाब जा ही रही है तो जाए और अपने घर में खुश रहे। अगर क्यों इस तरह से डील करके किसी को बच्ची को लाना, एक तो छोटी बच्ची से घर के काम कराना, ये इसने सारे काम कराती थी ये, कटिंग, चॉपिंग और उसके बाद फिर घर के साफ़ सफाई, यहाँ तक कि इसके बच्चे बच्ची आयत का जो डायपर वगैरह भी ये चेंज करवाती थी। नैना के एक वीडियो में देखा था, नैना का एक वीडियो है आप लोग देखिएगा, जिसमें इसने लिखा है कि मैंने तो रूप ही बदल दिया, जिसमें वो सितारा का मेकअप कर रही है। उसमें देखिएगा पीछे बैठी बच्ची Mahum का, Mahum जो है वो इसकी बच्ची का डायपर चेंज कर रही है। आप सोचिए इतना छोटा बच्चा डायपर चेंज करेगा। मेरा मेरा बेटा बड़ा हो गया है तो अब मैं मेरी बहनों के बच्चों के डायपर तक, पॉटी वाले डायपर मैं नहीं चेंज कर पाती हूँ, क्योंकि आदत नहीं होती ना इन चीज़ों की, तो आदत जब छूट जाती है तो नहीं कर पाते हैं हम लोग काम, तो नहीं हो पाता है मुझसे, और मुझे तो घिन भी आती है। तो उतनी छोटी बच्ची जो जिसने कभी ये सब नहीं करा है, वो अब यहाँ पर आकर अपनी बुआ के बच्चों का डायपर चेंज कर रही है, उनके काम कर रही है। उसी की एज की बच्ची इसकी बेटी है, मझली वाली बेटी, छोटी वाली का नाम आयत है और <laughs> सेकंड इसकी बेटी का मैं नाम भूल रही हूँ, मैं भूल रही हूँ, तो उस उसकी उसकी एज की ही है ये, तो Mahum. तो उसके साथ ना स्कूल भेजना है, एडमिशन करा दो यार, तुम लेकर आई हो, काम करा रही हो, तो कम से कम उसे अपने पैरों पे खड़ा करा दो, उसे पढ़ाओ लिखाओ, उसके पैरों पे उसके पैरों पे उसे खड़ा करा दो, पढ़ लिख कर वो आदमी बन जाएगी। और इसे ये पढ़ा, मतलब आदमी आई I mean अच्छा, अच्छी सक्सेसफुल, मतलब पढ़े लिखे लोग जो होते हैं वो, और हो सकता है कि जिस जिस चीज़ मतलब ऐसे बच्चे जो होते हैं ना वो सच में अच्छा पढ़ जाते हैं, scholarship वगैरह ले आते हैं, तो हो सकता है वो बच्ची पढ़ जाए, क्योंकि जिन्हें जो मिलता नहीं है ना, जब मिलता है तो वो उस, उसकी वैल्यू समझते हैं, इसलिए वो अच्छे से पढ़ जाएँ। तो इसका तो फ़र्ज़ यही बनता है कि उसे पढ़ाए लिखाए, बट ये नहीं पढ़ा लिखा रही है, बस अपनी बेटी के साथ भेज देती है, तैयबा, हाँ तैयबा के साथ भेज देती है कुरान पाक पढ़ने के लिए बस, तो वो तो वैसे भी पढ़ती है। और अपनी बेटी का भी इसने एडमिशन के लिए अभी तक तो करवाया नहीं है, बोला क्या है कि एडमिशन करवा रही हूँ। मतलब इन लोगों का जो रहन सहन है ये देखकर मुझे इतना समझ में आया है कि इनके घर में लड़कियों के पढ़ाई को इतनी वैल्यू नहीं दी जाती है, और ये बहुत ही गलत बात है। तुम बच्ची को लेकर आई हो, तुम अपनी बच्ची को भी पढ़ाओ और उसे भी पढ़ाओ। देखो सबकी बच्चियों बच्चियों को ना अच्छा पढ़ा लिखना चाहिए, बच्चियों को सबको खुशी मिलनी चाहिए, तो इसे भी पढ़ाओ। और जितना तुम इसे करोगी ना उतना ऊपर वाला तुम्हें और भर भर के अच्छे से देगा। मगर तुम्हें शायद इस चीज़ की कदर नहीं है, तुम्हें सिर्फ अपने बच्चों की परवाह है और अपने जो तुम्हारे भाई बहन जो वो हैं तुम्हारे मायके वाले उनकी परवाह है। यहाँ तक कि तुम्हें जिस कौसर के नाम से तुमने कमाया उस कौसर के होने वाले बच्चे की भी तुम्हें कोई परवाह नहीं है, उसे भी इतना कोसा जाता है। तुम कमेंट्स पढ़ती हो ना, तुम्हारे हस्बैंड तो कमेंट्स नहीं पढ़ते, तुम पढ़ती हो, तो कम से कम तुम ही उन मतलब बोल दो लोगों को, एक बार बोल दो कि कौसर को मत कोसिए ना उसके बच्चे को कोसिए। अगर मेरे हस्बैंड गलत कर रहे हैं, तुमने तो ऐसे भी अपने हस्बैंड की बहुत सारी बुराइयाँ की हुई हैं, तो ये बोलो कि तुम्हारे हस्बैंड अगर गलत करें तो उनको बोलिए, बट कौसर को और उसके बच्चे को ना कोसे। तो मेरी वीडियो आज की यहीं तक है। आप लोगों को कैसी लगी वीडियो प्लीज़ मुझे बताइएगा और comment ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, हाँ, और अपना साथ देते रहिएगा। और अब मेरी वीडियो आती रहेगी। बहुत सामने बैठ गई आज मैं। <laughs> चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।